हे दोस्तों, welcome to STUDY IAS। और आज की वीडियो में मैं आप सभी के साथ डिस्कस करने वाला हूं कि आखिर क्यों यहाँ पे जो रेलवे है उसने abolish कर दिए 72,000 posts को। मतलब कि जो पोस्ट थी दोस्तों 72,000, तो उनको abolish कर दिया गया। आज की वीडियो में हम लोग इसी के बारे में पढ़ेंगे कि क्या रीज़न है इसके, इतनी सारी वैकेंसीज, इतनी सारी पोस्ट क्यों यहाँ पे abolish करी गई हैं। ओके, रद्द मान सकते हैं आप लोग। अभी हम लोग आज की वीडियो में देखेंगे कि क्या रीज़न है इसके। ओके, फाइनेंस के बारे में डिस्कस करेंगे, हमारी रेलवे के बारे में कुछ बातें पढ़ेंगे, जिससे कि आप लोगों को ये जो पूरा टॉपिक है इसकी एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो सके और आप लोग अगर एग्जामिनेशन में कोई सवाल यहाँ से आता है तो उसका जवाब भी एक सही मैनर में दे पाएँ। इसीलिए हर एक टॉपिक को मैं टॉपिक वाइज डिस्कस करूंगा, अच्छे से स्लाइड में लेके आया हूँ आप लोग के लिए, जिससे कि आपको भी जो चीज़ें हैं वो सही तरीके से समझ में आए। आप लोग को दोस्तों वीडियो को पूरा देखना है, लास्ट तक देखिएगा, काफ़ी कुछ आप लोग को समझ में आएगा और मैं ये कोशिश करूंगा कि कहीं आपको दिक्कत ना हो। चलिए अब बढ़ते हैं और डिस्कस करते हैं कि क्यों आखिर रेलवे ने abolish कर दिए 72,000 posts को। लेकिन दोस्तों आपको उससे पहले बता दूं यहाँ पे कि जो Unacademy है, ओके, वहाँ पे एयर टू आई जागृति अवस्थी जी की, जिन्होंने अपनी प्रिपरेशन भी Unacademy के साथ करी थी। साथ ही दोस्तों यहाँ पे 19 मई को बता देता हूँ आपको, ऑफर है आप लोगों के लिए वैलिड है 19 मई तक, जहाँ पे आप 20% सेव कर सकते हैं। सेव करने के लिए जो हमारा कोड है STUDY IAS, उसे जरूर यूज़ कीजिएगा। एक और बात दोस्तों, यहाँ पे CSE Assure है, जो कि ये आप गारंटी देगा कि तब तक आपके साथ रहेंगे जब तक आपका एग्जाम क्लियर नहीं हो जाता है। अगर आप लोग परचेज करेंगे 2 या फिर उससे ज़्यादा साल का कोई भी सब्सक्रिप्शन, तब आप लोग को यहाँ पे CSE Assure जो है वो जरूर मिलेगा। लिमिटेड टाइम के लिए दोस्तों ऑफर है, आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं हमारा कोड यूज़ करके, जो कि है STUDY IAS। Okay, नए बैचेज हैं दोस्तों जो कि आज से स्टार्ट होंगे, आप इनके बेनिफिट ले सकते हैं। डाउट सॉल्विंग दोस्तों सेशन भी है आप लोग के लिए, 0% की EMI भी अवेलेबल है। और आप सभी बच्चों के लिए Unacademy का अल्ट्रा कॉम्बैक्ट है जो कि होगा 22 मई को सुबह 11 बजे। यहाँ एनरोल करने के लिए आप लोग जो हमारा कोड है STUDY IAS उसे यूज़ कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, राज्यसभा जो है एमपी के Kerala से Dr V Sivadasan जी, उन्होंने Union Railway Minister जो है, railway minister Ashwini Vaishnaw जी को यहाँ पे बोला है कि, या फिर कह सकते हैं सवाल पूछा है इनसे कि जो यहाँ पे reinstate करा है लगभग 72 पोजीशन का Railways के अंदर, वो क्यों करा गया है, इसके बारे में सवाल पूछे गए हैं। ओके, अब देखिए आपको बताऊं कि जो रेलवे हमारी कंट्री के लिए सबसे बड़ा बिगेस्ट एम्प्लॉयर लेके आता है। आप लोगों ने देखा होगा करोड़ों फॉर्म भरे जाते हैं, 1 करोड़ फॉर्म तो शायद मुझे याद है अभी रिसेंटली जब भी वैकेंसी निकली थी तब उस टाइम पे रेलवे की जो वैकेंसीज थी वहाँ पे 1 करोड़ फॉर्म भरे गए थे। बहुत दुनिया भर की पॉपुलेशन जो है दोस्तों वहाँ पे आती है, क्योंकि आप लोग को बता दूं कि जो इंडिया की रेलवे है ये बहुत बड़ी रेलवे है। ओके, कई देश जो हैं, जितना हमारी जो आप कह सकते हैं रेलवे ट्रैवल करती है इतना तो कई देश होते हैं इतने साइज़ का, तो आप मान सकते हैं कि कितनी बड़ी हमारी जो रेलवे काम करती है। यही सवाल पूछा गया है दोस्तों कि आखिर ऐसा क्यों करा गया है, और ये abolish है दोस्तों पिछले 6 सालों से। तो इतनी बड़ी आप कह सकते हैं मात्रा, इतनी बड़ी जो आप कह सकते हैं वैकेंसीज जो पोस्ट हैं, इन्हें क्यों रद्द करा गया है, इसके बारे में सवाल पूछे गए थे।
अब देखिए दोस्तों, पहले बात करते हैं सबसे पहला टॉपिक कि मेगा एम्प्लॉयर कैसे बनता है। इंडियन रेलवे जो है वो दोस्तों आपको बता दूं कि हमारी कंट्री के लिए बिगेस्ट job provider employ है और लगभग एस्टिमेट यहाँ पे ये लगाया गया कि 1.4 मिलियन लोग जो हैं वो इसमें काम करते हैं। साथ ही दोस्तों हर एक यहाँ पे आप कह सकते हैं एप्लीकेंट को ये अट्रैक्ट करती है अपनी तरफ, क्योंकि हर तरीके की यहाँ पे जो recruitment drive है ये हमें देखने को मिलती है और मैसिव रस रहता है। 2019 में दोस्तों जैसा कि अभी मैंने आपको बताया कि 2.4 crore कैंडिडेट ने अप्लाई करा था 1 लाख एडवर्टाइज वैकेंसीज के लिए। जनवरी में दोस्तों इस साल ही आप कह सकते हैं यहाँ पे आपको बताऊं कि हंड्रेड्स ऐसे जॉब एस्पिरेंट थे UP Bihar से जिन्होंने प्रोटेस्ट करा था दिनों के लिए कि जो इरेगुलरिटीज़ हैं दोस्तों रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड के नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरीज में उसका जो एग्जाम होता है 21 में, इसलिए वो भी यहाँ पे न्यूज़ में था। और अभी रिसेंटली दोस्तों 11 मई को भी साउदर्न रेलवे ने ये डिसाइड करा कि वो ऐड करेंगे एक्स्ट्रा कोचेज अपने 46 ट्रेन के लिए, जिससे कि जो आप कह सकते हैं रस है वो कम हो सके रिक्रूटमेंट एग्जाम के लिए। तो ये हैं बातें जो कि आपको भी पता लगती हैं कि किस तरीके से इंडियन रेलवे जो है वो मेगा एम्प्लॉयर लेके आता है। जॉब कैटेगरी कैसी कैसी है, तो रेलवे जो है दोस्तों वो हायर करता है कैंडिडेट को फॉर गेजिग्नेटेड, मतलब कि ग्रुप ए बी दोनों के लिए, और नॉन गेजिग्नेटेड मतलब कि ग्रुप सी और डी दोनों ही पोस्ट के लिए। जो वैकेंसीज हैं दोस्तों वो फील्ड होती हैं स्पोर्ट्स के द्वारा, कल्चर के द्वारा, या फिर अगर कोई और कोटा है उसके साथ भी। इसके साथ साथ ग्रुप सी की जो पोस्ट है दोस्तों एसेंशियल है वो टेक्निकल और नॉन टेक्निकल कैडर पोजीशन के लिए, जिसके अंदर आपके क्लर्क वगैरह आ गए, स्टेशन मास्टर, टिकट कलेक्टर, ये सब आ गए। ग्रुप डी में दोस्तों जो यहाँ पे ऑपरेशन के लिए है वो सारी पोस्ट आती हैं, प्यून वगैरह, हेल्पर, सफाई वाले, ये सब आते हैं। पोस्ट एबॉलिश्ड के बारे में पढ़ते हैं दोस्तों। तो देखिए जो पोस्ट यहाँ पे abolish करी गई हैं वो आपकी ग्रुप सी और ग्रुप डी से बिलोंग करती थी। रिपोर्ट की माने तो जो पोस्ट है दोस्तों वो बिल्कुल आप कह सकते हैं ऑब्सोलीट थी, क्योंकि जो एडॉप्शन था नई टेक्नोलॉजी का उसके बाद उन्हें रखना कोई आप कह सकते हैं सही बात नहीं लगी, इसीलिए वो हटा दी गई। इसके बावजूद दोस्तों यहाँ पे काफ़ी सारे ऐसे भी एम्प्लॉयड हैं ऑपरेशंस जो कि यहाँ पे अलग-अलग आप कह सकते हैं जो रेलवे डिपार्टमेंट है उन पे काम करते रहते हैं और उन्हीं के हिसाब से यहाँ पे आप कह सकते हैं जो एम्प्लॉयमेंट है ये भी हमें देखने को मिलता है। 2015, 16 और 2021 में दोस्तों लगभग यहाँ पे 56, 57 मान लीजिए इतनी पोस्ट आई थी जिन्हें सरेंडर करा था 16 रेलवे जोन्स ने, और आप कह सकते हैं लगभग यहाँ पे साढ़े पंद्रह हज़ार जो सिलेक्टेड थे उन्हें abolish करा गया। जो नॉर्दर्न रेलवे दोस्तों उनने सरेंडर करा लगभग यहाँ पे 9000 posts को। ओके, उसके बाद दोस्तों साउदर्न रेलवे में साढ़े सात हज़ार हो गया, ईस्टर्न रेलवे के अंदर लगभग पाँच हज़ार सात सौ, और आपका जो साउथ ईस्टर्न रेलवे है वहाँ पे लगभग आप कह सकते हैं छः हज़ार, चार हज़ार छः सौ जो पोस्ट हैं इनको यहाँ पे सरेंडर करा गया था। तब यहाँ पे ओवरऑल मिला के आप कह सकते हैं इतना बड़ा जो नंबर है ये बन के आता है।
अगर रेल के फाइनेंस के बारे में बात करें तो 70% जो एस्टिमेट रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है, या फिर आप कह सकते हैं जो आता है वो आता है आपका demand for grants 2021 analysis report के हिसाब से। स्टाफ के वेजेस में, पेंशन से रिलेटेड, ये सभी आप कह सकते हैं मेजर ड्रेन है हमारे रेलवे के फाइनेंस में। 2015 के दोस्तों एक कमेटी आई रिकंस्ट्रक्टिंग Railways ने, और उन्होंने टर्म दिया entities expenditure on staff as extremely high and unmanageable. जो स्टाफ पे पैसा लगता है दोस्तों वो आप कह सकते हैं बहुत हाई रहता है, और कंसिस्टेंटली यहाँ पे आर्ग्यू करती रहती है रेलवे की एबिलिटी को कि वो कैसे जनरेट करती है रिसोर्सेज टुवर्ड ऑपरेशंस, आप कह सकते हैं अपने एम्प्लॉय की कॉस्ट के द्वारा। देखिए पैसेंजर का जो मूवमेंट है दोस्तों वो आप कह सकते हैं मनी स्पिनर नहीं हमें देखने को मिलता है रेलवे की तरफ से, क्योंकि यहाँ पे अभी अर्निंग के लिए बहुत ज़रूरत है दोस्तों। पिछले आप कह सकते हैं जंप हमें तो मिला है लगभग 24% का, पर वहीं अगर हम लोग सीएजी की बात करें अभी दिसंबर 2021 की रिपोर्ट के हिसाब से, तो जो रेलवे का फाइनेंस है दोस्तों वो एडवाइस करता है हमें ऑगमेंटेड अपना ही इंटरनल रिसोर्स को रिड्यूस डिपेंडेंसी अगर करता है, ग्रॉस बजटरी सपोर्ट है, एक्स्ट्रा बजटरी रिसोर्स है, इसकी वजह से हमें पूरा जो एक्सपेंडिचर है ये हमें देखने को मिलता है। ओके दोस्तों, तो आई होप कि अब आपको जो चीज़ें हैं वो समझ में आ गई होंगी कि मैं क्या कहना चाहता हूँ और ये वीडियो से आपको क्या समझना चाहिए था। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and take care.